नमस्कार, जय हिंद साथियों, प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे छंद और छंद में पढ़ेंगे हम रोला छंद के बारे में। इससे पहले की वीडियो में हम दोहा, सोरठा, गीतिका, हरिगीतिका, चौपाई इसके बारे में पढ़ चुके हैं। उन सभी वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा और अधिक से अधिक साथियों तक शेयर भी ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं आज की यह क्लास, जिसमें हम देखते हैं सबसे पहले रोला छंद का क्या लक्षण है, इसकी पहचान क्या है, इसकी परिभाषा क्या है। तो साथियों, यह एक सममात्रिक छंद है क्योंकि इसकी चारों चरणों में समान मात्राएं होती है। तो सममात्रिक है जिसके प्रत्येक चरण में ग्यारह व तेरह के योग से, यानी ग्यारह के बाद यति होती है, तेरह के बाद यति होती है और प्रत्येक पंक्ति में, प्रत्येक पद में, प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती है। मतलब चार चरण होते हैं तो प्रत्येक चरण में, प्रत्येक पद में चौबीस चौबीस मात्राएं होती है। तो प्रायः पहले चरण की दूसरे से और तीसरे की चौथे से मिलती है। तो यह लक्षण है। लक्षण में आप ये बात याद रखें कि इसमें चौबीस मात्राएं होती है, ग्यारह व तेरह पर यति होती है। यह एक सममात्रिक छंद है। तुक है वो पहले की दूसरे से और तीसरे की है वो चौथे से मिलती है। इसके बाद हम एक उदाहरण के द्वारा इसको समझ लेते हैं। उदाहरण इस प्रकार है कि नीलांबर परिधान हरित पट पर सुंदर है, सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्ना कर है, नदियां प्रेम प्रवाह फूल तारे मंडल है, बंदी जन खग वृंद शेष फन सिंहासन है। तो इस प्रकार मैंने ये जो रेखांकित किया है, इसमें आप देख रहे हैं ये चरण नंबर एक है, चरण नंबर दो, चरण नंबर तीन और चरण नंबर चार। आप ये भी कह सकते हैं पद नंबर एक, पद नंबर दो, पद नंबर तीन और पद नंबर चार। और इनमें सभी में मात्राएं कितनी कितनी हैं, चौबीस। और चौबीस मात्राओं का योग क्या है कि पहले मात्रा है ग्यारह और उसके बाद मात्रा है तेरह। मतलब यह जो अंतरा है इसमें मात्रा ग्यारह है और इस भाग में मात्रा कितनी है, तेरह। तो यदि हम मात्रा की बात करें तो मैं मात्रा यहाँ पे आपको लगा के बताता हूँ। नी के ऊपर मात्रा दो लगेगी, ला के ऊपर मात्रा दो लगेगी, ब के ऊपर एक लगेगी, र के ऊपर भी एक लगेगी, प के ऊपर भी एक लगेगी, री की मात्रा छोटी है तो छोटी है तो मात्रा एक लगेगी, ठीक है ना। दोबारा देख लीजिए, नी के ऊपर मात्रा दो, ला के ऊपर मात्रा दो, ब के ऊपर मात्रा एक, र के ऊपर एक, मैं की मात्रा नहीं लगाई है क्योंकि आधे वर्ण की मात्रा नहीं होती है, प की मात्रा एक, री छोटी है मात्रा एक, धा की मात्रा दो और न की मात्रा एक। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पहले दो, फिर दो चार, एक पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और एक ग्यारह। ये जो मात्राएं हुई इसमें ये हो गई ग्यारह। ग्यारह के बाद हम यहाँ रुके हैं। इसके बाद बात करूँ बाद की तो है पे एक, री की मात्रा छोटी है एक, तय पे एक, प पे एक, ट पे एक, प पे एक, र पे एक। अब स के साथ में मात्रा अपना दो लगाएंगे क्योंकि इसके बाद आधा न है, तो आधा वर्ण कोई होता है तो उससे पहले वाला भले ही छोटा हो उस पर मात्रा दो लगती है। द पे मात्रा एक, र पे एक और है पे दो। तो इसकी बात करें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह। तो ये पूरी जो दूसरे भाग की मात्राएं हैं ये कितनी होगी? तेरह। तो यहाँ पे पहले हुई थी ग्यारह, यहाँ पे हो गई तेरह। ग्यारह और तेरह के योग से इस प्रत्येक चरण में, मतलब पहले चरण में मात्रा कितनी होगी? चौबीस। इसी प्रकार सूर्य चंद्र युग मुकुट यहाँ तक मात्राएं होगी ग्यारह, मेखला रत्नाकर है यहाँ तक मात्रा होगी तेरह, नदियाँ प्रेम परवाह यहाँ तक मात्रा होगी ग्यारह और फूल तारे मंडल है यहाँ मात्रा होगी तेरह, बंदी जन खग वृंद यहाँ तक मात्रा होगी ग्यारह और शेष फन सिंहासन है यहाँ तक मात्रा होगी तेरह। इस प्रकार प्रत्येक चरण में चरण नंबर एक, चरण नंबर दो, चरण नंबर तीन और चरण नंबर चार, इन चारों में मात्राएं कितनी होगी? चौबीस चौबीस। और चौबीस मात्राओं का योग क्या रहेगा? पहले मात्रा यहाँ तक, ये जो अंतरा है यहाँ तक मात्रा, इससे बाईं तरफ यहाँ पे ग्यारह मात्राएं हैं और इसके दाईं तरफ तेरह मात्राएं हैं, कुल मिला के प्रत्येक चरण में मात्राएं होगी चौबीस। तो प्रिय विद्यार्थियों, उम्मीद करता हूँ कि रोला छंद आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। इससे पहले के वीडियो भी आपने देखे होंगे और वो भी छंद आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। छंद की ये क्लास आपको कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और आपकी कोई समस्या है, आपका कोई प्रश्न है या आप काव्य शास्त्र में क्या पढ़ना चाहते हैं वह बात भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। और हाँ, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें, वीडियो को शेयर करना नहीं भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना तो बिल्कुल नहीं भूलें। मिलेंगे और किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।